छोटी छोटी कहानियां सिखाती बड़ी बड़ी बातें। आज की कहानी दो कुश्तीबाजों की है, सोहन और मंगल। दोनों हनुमान भक्त। हनुमान जी की भक्ति रोज करनी करनी और करनी, और बहुत गंभीरता से करनी, बहुत ईमानदारी से करनी, और हनुमान जी दोनों पर बहुत प्रसन्न। अब आ गया मुकाबले का समय। दोनों लग गए हनुमान जी की आराधना में। हनुमान जी ने दर्शन पहले दिया सोहन को। सोहन ने हनुमान जी से कहा, हे हनुमान जी, मुझे आप आशीर्वाद दीजिए कि मैं अपने प्रतिद्वंदी को, मंगल को हरा सकूं। हनुमान जी बोले, देखो मंगल भी मेरा बहुत बड़ा भक्त है, इसलिए मुझे उसको भी तो आशीर्वाद देना पड़ेगा, उसको भी शुभकामनाएं देनी पड़ेंगी। फिर हनुमान जी बोले, ठीक है, तुमसे मैं पहले मिला हूं, इसलिए तुम्हें आशीर्वाद देता हूं कि जितना मैं मंगल को दूंगा उससे दुगना तुमको दूंगा। सोहन हुए बड़े खुश, चले अखाड़े की तरफ। मंगल की आराधना चालू थी। हनुमान जी ने दर्शन दिए मंगल को। मंगल जी ने भी आशीर्वाद मांगा। हनुमान जी बोले, ठीक है, लेकिन मैं पहले ही सोहन को आशीर्वाद दे चुका हूं कि तुमको जो भी दूंगा उससे दुगना सोहन को मिलेगा, सोहन को मैं दूंगा। मंगल एक सेकंड के लिए थोड़ा सा घबराया, लेकिन फिर तुरंत ही बोला, ठीक है प्रभु, ठीक है हनुमान जी, जैसे आपकी मर्जी, और मैं चाहता हूं आप मुझे आशीर्वाद दें कि मैं अखाड़े में कुश्ती करते करते अधमरा हो जाऊं। अब मंगल जी सिखाते हैं बड़ी सीख, presence of mind and common sense. अपनी सोच को हमेशा अपने पास रखें, घबराए नहीं, और कॉमन सेंस को हमेशा अपने पास रखें। किसी भी जटिल समस्या का समाधान मिलेगा, मिलेगा और मिलेगा। याद रखिए, प्रेजेंस ऑफ माइंड हम सबके पास हमेशा प्रेजेंट होता नहीं है, और कॉमन सेंस उतना कॉमन है नहीं जितना हम सोचते हैं। 365 कहानियों के इस दौर में अगली कहानी में हम फिर मिलते हैं। Thank you, धन्यवाद, नमस्ते।